हे गाइस चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।
सो गाइस कोरोना के चलते जो आप लोगों को आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, आप लोगों की आर्थिक दिक्कतों को देखते हुए बहुत ऐसी प्राइवेट फाइनेंस कंपनी, बहुत ऐसे बैंक है जो आपको आज भी loan दे रही है। ऐसी एक प्राइवेट कंपनी आपका भाई आज आपके लेकर आया जहाँ पर आप ले सकते हैं इंस्टेंटली दो लाख रुपए तक का loan. इंस्टेंटली आपका loan अप्रूव हो जाएगा। केवल Aadhar Card, पैन कार्ड आपको देना होगा loan लेने के लिए। अगर आप लेना चाहते हैं loan तो वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना। Covid-19 की वजह से अगर आपके घर में कोई मेडिकल Emergency आ गई है, शादी के लिए आपको पैसे की जरूरत है या फिर आप अपने बंद कारोबार को स्टार्ट करने की सोच रही हैं, लेना चाहती है loan, समझ नहीं आ रहा कहां पर आप loan के लिए अप्लाई करें, तो गाइस ये वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना। loan लेने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा। मुझे पता है अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जो रेड कलर का बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको प्रेस करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, उसके बराबर जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस करने के बाद ऑल सिलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सी कंपनी जहां पर आप ले सकते हैं दो लाख रुपए तक का loan. चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस अगर आप लेना चाहते हैं दो लाख रुपए तक का loan, एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जैसे आप उस पर क्लिक करें, क्लिक करने के बाद आपके सामने जो वेबसाइट ओपन होगी उस वेबसाइट का नाम है Lakshmi finance, Lakshmi finance dot com. ये एक ऐसी कंपनी जहां पर आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया की कंपनी है। यहां पर अगर loan के लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपको यहां पर हंड्रेड परसेंट loan मिल जाएगा अगर आप एलिजिबल होंगे यहां पर loan लेने के लिए और आपके पास अगर डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होते हैं तो ठीक है। तो गाइस आप यहां पर देख सकते हैं मैंने यहां पर वेबसाइट ओपन कर रखी है और वेबसाइट का जो होम पेज है, वो जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके का आपको यहां पर दिखाई देने वाला है। सबसे ऊपर आपको यहां पर इनका ईमेल एड्रेस दिखाई देने वाला है, इनका मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। अगर आपको जानना चाहते हैं तो इनके पास कॉल करने के बाद जान सकते हैं, पता लगा सकते हैं कैसे loan के लिए अप्लाई करना है। अप्लाई नाउ का टैब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आप डायरेक्टली यहाँ पर अप्लाई नाउ पर क्लिक करने के बाद loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर लास्ट में बताऊंगा loan अप्लाई करके, पहले आपको यहाँ पर बताऊंगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर क्या देने हैं loan लेने के लिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो होम का पेज आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अबाउट अस में जाएंगे तो आप कंपनी के बारे में पढ़ सकते हैं। व्हाट वी ऑफर, यानी आपको यहाँ पर जो ऑफर मिलेंगे वो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। आपको यहाँ पर गाइस personal loan मिल जाएगा, बिजनेस loan मिल जाएगा, होम loan मिल जाएगा, एजुकेशन loan मिल जाएगा, व्हीकल loan मिल जाएगा। यानी अगर आप अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं तो बिजनेस loan ले सकते हैं, अपना घर लेना चाहते हैं होम loan ले सकते हैं, एजुकेशन के लिए पैसे चाहिए तो भाई एजुकेशन loan ले सकते हैं, और कोई टू व्हीलर loan लेने की सोच रहे हैं तो आप यहाँ पर व्हीकल loan भी ले सकते हैं। ठीक है, प्रोसेस टू अप्लाई में अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर किस तरीके से loan के लिए अप्लाई करना उसकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप बैनर चल रहे हैं कि भाई आप यहाँ पर होम loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बिजनेस loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके दिखाऊं तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं।
तो गाइस यहाँ पर ये बोले कि भाई इजी अप्रूवल आपको यहाँ पर मिलेगा केवल पाँच से दस मिनट के अंदर। कम डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर loan मिलने वाला है। यानी Aadhaar card, PAN card, bank statement, अगर आप एक सैलरी है तो सैलरी स्लिप आपको यहाँ पर देनी होगी। आपको इंस्टेंटली अप्रूवल मिलेगा। अप्रूवल मिलने के बाद आपकी loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर आपको मिल जाएगी। Interest rate and other features जो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, वो यहाँ पर बोल रहे हैं कि भाई आपका जो interest रेट है वो स्टार्ट हो जाएगा दो परसेंट पर मंथ के हिसाब से। फास्ट डिस्पर्सल आपका loan अमाउंट यहाँ पर होने वाला है। loan इंस्टॉलमेंट आपकी यहाँ पर मिलने वाली है। No prepayment charges, no force closure charges आपके यहाँ पर लगने वाली है अगर आप छह महीने बाद इसको करते हैं, ठीक है। अगर अब मैं इसको थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करूं तो गाइस यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि भाई आप यहाँ पर personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके घर में आ गई है कोई मेडिकल इमरजेंसी, शादी के लिए पैसे की जरूरत है, बिजनेस loan आप यहाँ पर ले सकते हैं। अगर आपका बिजनेस ठप हो चुका है, बंद हो चुका है इस Covid-19 की वजह से, अपना बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर बिजनेस loan के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। होम loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, व्हीकल loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एजुकेशन loan के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस अब बात यहाँ पर यह आती है loan अप्लाई आपने किस तरीके से करना है। तो ये जानने के लिए आपको प्रोसेस टू अप्लाई पर जाना होगा। जैसे प्रोसेस टू अप्लाई पर आप क्लिक करेंगे, पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। पेज ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। किस तरीके से आपने loan के लिए अप्लाई करना है, कैसे प्रोसेस होगा, तो पूरी डिटेल यहाँ पर उन्होंने बता रखी है कि भाई आपको यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करनी है, ठीक है। उसके बाद आपकी एप्लीकेशन रिव्यू होगी, डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई होंगे। अगर आपको अप्रूवल मिल जाता है, ठीक है, तो आपके loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर दे देंगे साइन एग्रीमेंट करने के बाद, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप ई साइन एग्रीमेंट करेंगे फंड डिसबर्सल हो जाएगा आपके बैंक अकाउंट के अंदर बारह से चौबीस घंटे के अंदर, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, ये ज्यादा सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अगर इसके बारे में आपको नहीं पता फिर आप loan के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये बोले कि भाई आप जो है इंडियन सिटीजन होने चाहिए, तब आप यहाँ पर loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी उम्र कम से कम 18 साल होनी चाहिए loan अप्लाई करने के लिए। आपके पास एक इंडिया के अंदर एक्टिव बैंक अकाउंट होना चाहिए जिसके अंदर हम आपके loan अमाउंट आपको ट्रांसफर करने वाले हैं, ठीक है। आप सैलरीड पर्सन होने चाहिए। प्रूफ ऑफ एड्रेस में आपको यहाँ पर जो है Aadhaar card, PAN card, bank statement वगैरह देनी होगी, ठीक है। मिनिमम अमाउंट आपको यहाँ पर कम से कम तीस हजार रुपए और मैक्सिमम loan अमाउंट आपको दो करोड़ रुपए तक की मिल सकती है। तो ये है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आप यहाँ से loan के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। अब बात यहाँ पर आती है कि loan आपने अप्लाई किस तरीके से करना है, ठीक है। loan अप्लाई करने के गाइस यहाँ पर दो तरीके हैं, एक है थोड़ा आसान तरीका, एक है थोड़ा हार्ड तरीका। आसान तरीका क्या है गाइस, नीचे आपको जो व्हाट्सएप का टैब दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा loan अप्लाई करने के लिए। जैसे ही आप व्हाट्सएप के जो टैब दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करेंगे, पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू टू चैट करना है। जैसे कंटिन्यू टू चैट करेंगे आप जो है डायरेक्टली जुड़ जाएंगे इनके एम्प्लॉय के साथ। इनके एम्प्लॉय आपके साथ बात करेंगे, आपको उनको बताना है हमें loan चाहिए, ठीक, कितने का loan आपको चाहिए वो आपसे पूछेंगे, वो आपको बताएंगे क्या डॉक्यूमेंट्स देने होंगे आपको loan लेने के लिए। जो भी डॉक्यूमेंट्स वो मांगे आपको वो डॉक्यूमेंट्स उनको देने हैं व्हाट्सएप के जरिए। वे आपके loan एप्लीकेशन सबमिट कर देंगे। अगर आपको अप्रूव मिलता है, अप्रूव मिलने के बाद आपके loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर दे देंगे ई साइन एग्रीमेंट करने के बाद। यह है इसका आसान तरीका loan अप्लाई करने का। जो इसका दूसरा तरीका है loan अप्लाई करने का, वो है online loan apply करने का।
online loan apply करना हर एक को नहीं आता है, क्योंकि अगर आप online loan के लिए अप्लाई करते हैं, थोड़ी बहुत भी अगर कमी रह जाती है online loan apply करने में तो आपका loan रिजेक्ट हो जाता है। ऑफलाइन में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो अप्लाई नाउ को जो टैब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। पेज ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। इस कंपनी का जो एड्रेस है वो यहाँ पर आ जाएगा। तकरीबन साढ़े तीन सौ सिटी के अंदर ये loan देते हैं। अगर आपकी सिटी के अंदर ये loan देते हैं तो आपको loan मिलेगा, अगर आपकी सिटी के अंदर loan नहीं देते तो आपको यहाँ पर loan नहीं मिलने वाला, क्योंकि यहाँ पर सिटी मेंशन नहीं है कौन कौन सिटी के अंदर यहाँ पर ये loan दे रहे हैं। तो एक बार आपने इनके पास कॉल करनी है, पता लगा लेना है, ठीक है, कि कौन कौन सिटी के अंदर ये loan दे रही है। तो गाइस loan अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम लास्ट नेम डाल देना है, मोबाइल नंबर डाल देना है, ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर डाल देना है, सिलेक्ट loan टाइप आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, यानी कौन सा loan आप लेना चाहते हैं, ठीक है, personal loan, home loan, car loan, education loan, जो सा भी loan आप लेना चाहते हैं वो loan आपको यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कितना loan आपको चाहिए यहाँ पर loan अमाउंट डाल देनी है। उसके बाद कितने दिन के लिए आप ये loan लेना चाहते हैं, साल, दो साल, तीन साल, जितने साल के लिए लेना चाहते हैं, सिंपली आपको वो सिलेक्ट करना है और आपने इसको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद गाइस क्या होगा, आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी। ओटीपी डालने के बाद आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होगा और आप इसके अंदर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद गाइज आपको पर्सनल डिटेल देनी है, इंप्लॉयमेंट डिटेल देनी है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने हैं, अपनी loan एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। loan एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद आपकी loan एप्लीकेशन रिव्यू होगी, आपके पास बैक कॉल आएगी, आपकी वेरिफिकेशन होगी। अगर आपकी वेरिफिकेशन हो जाते हैं और आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाते हैं तो आपका loan अप्रूव हो जाएगा। ये आपको नोटिफाई कर देंगे कि भाई आपका loan अप्रूव हो चुका है। उसके बाद आपको ई साइन एग्रीमेंट करना है और loan अमाउंट अपने बैंक के अंदर ले लेनी है। बस आपको loan अप्लाई करने के लिए ये काम यहाँ पर करना होगा। अगर आप यहाँ पर व्हाट्सएप के जरिए loan अप्लाई नहीं करना चाहते हैं, online loan apply करना नहीं चाहते, तो सिंपली आपको रिक्वेस्ट कॉल बैक पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहा है रिक्वेस्ट कॉल बैक, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इनके एम्प्लॉय कॉल करेंगे, आपको बताएंगे पूरी डिटेल किस तरीके से आपने loan के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। वो खुद आपके loan एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे। अगर आपके एरिया के अंदर ये कंपनी है तो भाई आपको अपनी कंपनी के ऑफिस से बुलाएंगे, आपको वहां डॉक्यूमेंट जाकर देने हैं और loan एप्लीकेशन और loan के लिए अप्लाई कर लेना, ठीक है। तो आप जो है इस तरीके से भी loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज अगर आप लेना चाहते हो Covid-19 में loan तो अप्लाई कर सकते हैं लक्ष्मी फाइनेंस से। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, पहली बार वीडियो देखिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। Thank you so much.